डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं Class 12th के physics सेक्शन को पढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता है, पिछले दिन हम लोग स्वप्रेरकत्व के बारे में पढ़ रहे थे कि स्वप्रेरकत्व क्या है, स्वप्रेरक गुणांक क्या है, स्वप्रेरण क्या होता है। उसी के आगे हम लोग चलिए आगे स्टार्ट करते हैं पढ़ाई। तो उसके बाद जो टॉपिक्स है हम लोगों का जो पढ़ना है वो पढ़ना है प्रेरित्रों के श्रेणी एवं समांतर संयोजन, यानी बोल सकते हैं प्रेरित्रों के, प्रेरित्रों के, देखिए प्रेरित्रों को ही हम लोग स्वप्रेरण भी बोलते हैं, स्वप्रेरकत्व भी बोलते हैं, ठीक है, का संयोजन, ये हम लोगों का आगे का टॉपिक्स है, ठीक है। अब आप सीखेंगे कि प्रेरित्रों और स्वप्रेरकत्व जिसको बोल रहे हैं उसका संयोजन किस प्रकार किया जाता है या फिर ये संयोजन कितने तरह का होता है। ये प्रेरित्रों या स्वप्रेरकत्व का संयोजन हम लोग पढ़ेंगे। आप जानते हैं कि हम लोग प्रतिरोध का संयोजन पढ़े, उसके बाद धारिता, धारिता जैसे कैपेसिटांस का भी संयोजन पढ़े, तो उसी तरीके से प्रेरित्रों का संयोजन हम लोगों को पढ़ेंगे। यानी संयोजन का मतलब होता है दो तरीका, एक श्रेणी क्रम और एक समांतर क्रम। और ये सब तो आप पहले से सुने हुए हैं कि श्रेणी क्रम संयोजन किसको कहते हैं, समांतर क्रम संयोजन क्या होता है, है ना। तो प्रेरित्रों और स्वप्रेरकत्व का संयोजन कितने तरह का होता है हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले उसके नीचे ये बात लिखा जाए कि प्रेरित्रों या स्वप्रेरकत्व का संयोजन दो तरह से किया जाता है। प्रेरित्रों या स्वप्रेरकत्व का संयोजन दो तरह से किया जाता है। नंबर वन, नंबर वन, प्रेरित्रों का श्रेणी क्रम संयोजन। प्रेरित्रों का श्रेणी क्रम संयोजन यानी कि इसको श्रेणी क्रम संयोजन देखेंगे। अच्छा, फिर दूसरा क्या, दूसरा में लिखेंगे प्रेरित्रों के, प्रेरित्रों के समांतर क्रम संयोजन, समांतर क्रम संयोजन। जी हाँ, तो जैसा कि हम लोग देखिए सब चीज पढ़ते आ रहे हैं, संयोजन का मतलब ही होता है दो क्रम, श्रेणी क्रम, समांतर क्रम। अब हम लोग प्रेरित्रों का मतलब क्या है, तो जैसे स्वप्रेरकत्व के बारे में पढ़े ना कि स्वप्रेरकत्व को एल से सूचित करते हैं, कैपिटल एल, है ना, और इसका जो एसआई मात्रक होता है वो हेनरी होता है, या फिर एक और होता है जिसको बोलते हैं वेबर वेबर फेरे प्रति एम्पियर, ये होता है ना, वेबर टर्न्स फॉर एम्पियर, ऐसा होता है। तो हम लोग हेनरी का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो याद रखिएगा स्वप्रेरकत्व का जो एसआई मात्रक होगा वो क्या होगा, हेनरी होगा, ठीक है। अब आइए हम लोग सीखते हैं दोनों के बारे में। सबसे पहले प्रूफ सीखेंगे कि अगर प्रेरित्र जो होते हैं, देखिए स्वप्रेरकत्व को एल से सूचित करते हैं तो प्रेरित्र को भी आप लोग एल ही बोलिएगा, ठीक है, क्योंकि प्रेरित्र का मतलब ही होता है स्वप्रेरकत्व, ठीक है। और वो स्वप्रेरकत्व को एल से सूचित करते हैं तो आप प्रेरित्र का मतलब भी आप एल समझिए। जैसे प्रतिरोध का मतलब कैसे कैपिटल आर समझते हैं, वैसे ही प्रेरित्रों का मतलब एल समझना है, ठीक है। चलिए उसके बाद अब हम लोग टॉपिक देंगे नेक्स्ट कि प्रेरित्रों का श्रेणी क्रम संयोजन क्या होता है। तो टॉपिक देंगे प्रेरित्रों के श्रेणी क्रम। चलिए तो हम लोग देखते हैं प्रेरित्रों के श्रेणी क्रम संयोजन कि आखिर प्रेरित्रों को अगर श्रेणी क्रम संयोजन में बनाया जाए, इसको जोड़ा जाए, तो फिर हम लोग क्या-क्या उसका रिजल्ट ला सकते हैं, क्या-क्या रिजल्ट हमें मिलेगा, कब, जब परित्रो, प्रेरित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तब। देखिए जैसा कि आपको पता है ना कि संधारित्र का हम लोग सीखे हैं, संधारित्र को ऐसे सूचित करते हैं, संधारित्र का श्रेणी क्रम समांतर क्रम पढ़े, फिर प्रतिरोध का श्रेणी क्रम समांतर क्रम समझे। वैसे ही आपको याद रखिएगा कि प्रेरित्र को जो हम लोग सूचित करते हैं एक कुंडली के माध्यम से सूचित करते हैं, ये प्रेरित्र हो गया, ठीक है। तो आप तीनों चीज़ को देखिए, कोई भी चीज़ पढ़िए तो आप बेसिकली आप सबको एक एक चीज़ रिमाइंड कीजिए कि हम लोग ये संयोजन कहाँ कहाँ पढ़े। तो भाई हम लोग संयोजन को तो पढ़े संधारित्र में कि संधारित्र का श्रेणी क्रम संयोजन, संधारित्र का समांतर क्रम संयोजन, प्रतिरोध का श्रेणी क्रम संयोजन, प्रतिरोध का समांतर क्रम संयोजन, और आज हम लोग लेकर हाजिर हैं किसको, प्रेरित्र को। तो प्रेरित्र को हम लोग ऐसे सूचित करते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि प्रेरित्रों का श्रेणी क्रम संयोजन का मतलब क्या है। तो प्रेरित्रों का श्रेणी क्रम का मतलब ये हुआ कि कोई भी परिपथ रहेगा, ठीक है, फिगर वैसे ही बनाए बनाएंगे जैसा अभी हम बना रहे हैं, ठीक है, कोई भी परिपथ रहेगा, इससे ऐसा माना जा रहा है कि दो ठो, यहाँ से देखिए एक एक एल वन नाम दे दिए क्योंकि वहां पे हम लोग आर वन आर टू प्रतिरोध देते थे, तो यहाँ प्रेरित्र वन हो गया तो इसको बोल दिए एल वन। फिर आगे ही जुड़ा है क्योंकि अभी हम लोग कौन सा क्रम कर रहे हैं, श्रेणी क्रम, ये हो गया परिपथ, ठीक है, इसका नाम हो गया L2। ये परिपथ पूरा नहीं है, मतलब आप सोचिए कि हम लोगों को तो ऐसा ही रहेगा ना प्रेरित्र, L1 और L2 किस में है, श्रेणी क्रम में है। अब जब L1 और L2 श्रेणी क्रम में है तो अब इसमें आपको कुछ मानना पड़ेगा। क्या मानना पड़ेगा कि माना कि एक परिपथ में L1 और L2 दो प्रेरित्र जो है श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है और इसमें हम लोग I current प्रवाहित कर रहे हैं, तो यहाँ से I current यहाँ भी जाएगा और पूरा कुंडली से होकर इधर भी I current जाएगा, यानी कि कुंडली में भी पास करेगा और इस तरीके से I current ऐसे मूव करेगा, ऐसे चलेगा, ठीक है। तो आप इस फिगर को इस टॉपिक्स के नीचे बना लीजिएगा। उसके बाद आप आपको जो चीज़ हम माने हुए हैं वो चीज़ लिखना पड़ेगा। तो लिखा जाए, माना कि, माना कि एक परिपथ में, एक परिपथ में L1 तथा L2, L1 तथा L2 दो, दो प्रेरित्र समांतर क्रम में जोड़ा गया है, सॉरी श्रेणी क्रम ना, दो प्रेरित्र L1 तथा तथा L2 दो प्रेरित्र श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। इस परिपथ में, इस परिपथ में विद्युत धारा आई प्रवाहित हो रही है। इस परिपथ में आई धारा प्रवाहित हो रही है। चलिए अब आप समझिए, ये फिगर भी बना लिए हूँ उसके नीचे। माने जो हम लोग क्या माने कि L1 और L2 दो तरह का क्या है, प्रेरित्र है जो श्रेणी क्रम में जुड़ा है। देखिए श्रेणी क्रम का मतलब क्या है, श्रेणी क्रम का मतलब हुआ कि एक ही तार में आगे या पीछे का जुड़ना, ये कहलाता है श्रेणी क्रम। समांतर क्रम का कब होता, जब एक जो प्रेरित्र है उसके ऊपर या उसके नीचे जुड़े जुड़ता है कोई भी प्रेरित्र, तो हम उसको समांतर क्रम बोलेंगे। यानी कि समांतर क्रम का मतलब होता है कि एक के नीचे, जैसे मान लिया ऐसे रहता, एक रहता और एक वायर रहता और एक ऊपर हम लोग ऐसा कुंडली रहता, तब हम ये दोनों को कौन सा बोल देते हैं, समांतर क्रम बोल देते हैं। लेकिन हमें श्रेणी क्रम का मतलब है, इसलिए हम लोग L1 L2 को किस में जोड़े हैं, श्रेणी क्रम में जोड़े हैं। अब लिखिएगा, जो हम लोग बात लिख लिए उसके नीचे लिखिएगा, अब पहला वाला प्रेरित्र के वजह से, यानी कि L1 प्रेरित्र के वजह से टोटल चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा? तो यहाँ पे लिखिएगा L1 प्रेरित्र के कारण L1 प्रेरित्र के कारण चुंबकीय फ्लक्स, देखिए यहाँ पे फ्लक्स पढ़े हैं ना हम लोग, चुंबकीय फ्लक्स, तो L1 प्रेरित्र के कारण चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा? तो देखिए अगर कहीं भी प्रेरित्र रहता है तो वहाँ पे फ्लक्स का जो वैल्यू होता है वो L1 और इसमें जितना धारा पास करता है उसका मल्टीपल होता है, यानी कि इसको हम लोग पहला वाला को नाम दे देंगे कि फाई वन, यानी कि यहाँ पे इस वाले कुंडली में कितना चुंबकीय फ्लक्स है तो फाई वन, इसमें कितना फ्लक्स होगा तो इसको फाई टू। हम माने हुए हैं कि यहाँ पे चुंबकीय फ्लक्स फाई वन होगा किसके वजह से, तो L1 प्रेरित्र के वजह से। L1 प्रेरित्र के कारण चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा तो फाई वन बराबर L1 वन इंटू आई, ठीक है। यानी कि चुंबकीय फ्लक्स का वैल्यू कब हो जाता है, अगर प्रेरित्र का वैल्यू दिया रहेगा तो प्रेरित्र को अगर धारा से मल्टीप्लाई करने पर हम लोग उसमें जितना चुंबकीय फ्लक्स होगा निकालते हैं। उसी तरीके से L2 प्रेरित्र के कारण, L2 प्रेरित्र के कारण, L2 प्रेरित के कारण चुंबकीय फ्लक्स, L2 प्रेरित्र के कारण टोटल चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा तो फाई टू होगा ना। यहाँ पे फाई टू बराबर कितना, क्योंकि दूसरा वाला चुंबकीय फ्लक्स को, दूसरा वाला चुंबकीय फ्लक्स किसके वजह से है तो L2 के वजह से है, तो यहाँ पे लिख दीजिए L2 two into आई, ठीक है। उसके बाद हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ से जो आपका कुल फ्लक्स मिलकर आएगा, देखिए यहाँ से आपका ए एक फाइव वन आया और फाइव टू आया। अगर मान लिया कि टोटल कुल प्रेरित्र अगर L है, जैसे L1 और L2 को अगर मिला दिया जाए तो टोटल प्रेरित्र कितना है L, तो यहाँ से लिखिएगा पुनः उसके नीचे, पुनः इसके नीचे कुल फ्लक्स, कुल फ्लक्स का वैल्यू कितना होगा, तो कुल फ्लक्स को हम लोग फाई से सूचित करेंगे और फाई का वैल्यू क्या होगा तो कुल प्रेरित्र यानी जिसको हम एल बोलेंगे उसको आई से मल्टीपल कर देंगे, ठीक है। अब कुल फ्लक्स का मतलब क्या हुआ, तो कुल फ्लक्स का मतलब हुआ कि आप फाई वन यानी कि इस पर जितना फ्लक्स है, इस पर जितना फ्लक्स है, दोनों को अगर ऐड कर देंगे तो वो कुल फ्लक्स का वैल्यू होगा, ठीक है। तो कुल फ्लक्स का वैल्यू आप ये लिख लीजिए कि phi one plus phi two, यही ना कुल फ्लक्स होगा, बराबर कितना, एल आई, ठीक है। और आपको पता है ना कि फाई वन का वैल्यू यहाँ पे हम लोग लिखे हुए हैं क्या, एल वन आई, तो यहाँ पे आप पुट कर दीजिए L one I plus phi two का वैल्यू कितना आ चुका है हम लोग का, एल टू आई बराबर कितना, एल आई। उसके बाद आप उसके नीचे लिखिएगा कि यहाँ पे क्या कॉमन हो सकता है, तो यहाँ पे कॉमन होगा आई, ठीक है। तो जब यहाँ पे आई कॉमन होगा तो यहाँ बनेगा L one plus L two is equal to L into I. आप देख पा रहे होंगे आई से आई क्या हो रहा है, कैंसिल आउट हो रहा है, तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि एल वन बरा प्लस एल टू बराबर एल, ठीक है। या ये बोल सकते हैं कि एल वन एल बराबर L one plus L two. आप बिल्कुल आसानी से इसको प्रूफ कर सकते हैं। ये कब का फार्मूला हुआ, जब प्रेरित जब प्रेरक प्रेरित्र या प्रेरकत्व, जब प्रेरित्र श्रेणी क्रम में हो, श्रेणी क्रम में हो। जी हाँ, आप देख पा रहे होंगे कि इस तरीके से हम लोगों का ये चीज़ प्रूफ होता है, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्या बात पता चला कि अगर मान लिया जाए कि अलग अलग हेनरी वाला प्रेरकत्व श्रेणी क्रम में जोड़ा रहता है तो आपको कुल प्रेरित्र अगर निकालना हो तो आप क्या करेंगे, तो दोनों को क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे। यानी कि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो हम लोगों का ये जो फार्मूला आया है बहुत इजी वे में आया है, बहुत अच्छे से हम लोग प्रूफ कर सकते हैं कि प्रेरित का श्रेणी क्रम में क्या है। अब जरा इसके इसके बेसिस पे कुछ एग्जाम्पल करते हैं, ठीक है। पहला एग्जाम्पल ये हुआ कि अगर मान लिया कि कोई धारा है, कोई कुंडली है, कोई परिपथ है जिसमें ऐसा करके ऐसा कुंडली बहुत सारा श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है, देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब ये टोटल आठ हेनरी का है प्रेरित्र या प्रेरकत्व जो भी बोल सकते हैं। ये टेन हेनरी का है, ये बारह हेनरी का है। हम लोगों को कुछ भी वैल्यू दिया रह सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे बोलेगा कि कुल प्रेरित्र निकालिए, जैसे कुल प्रतिरोध कैसे होता था, है ना, तुल्य प्रतिरोध होता था या कुल प्रतिरोध होता था, वैसे ही यहाँ पे बोलेगा कि कुल प्रेरित्र निकालिए कि कितना होगा कुल प्रेरित्र। तो कुल प्रेरित्र कैसे निकालते हैं, तो कुल प्रेरित्र बराबर कितना, तो L one plus L two plus L three. क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए श्रेणी क्रम में है, आपको तो फिगर देख के पता चलना चाहिए कि ये किसमें है, तो ये हमें श्रेणी क्रम में है, तो श्रेणी क्रम में है तो सिंपल क्या करेंगे, सीधा सीधा जोड़ देंगे। तो यहाँ इस तरीके से आ गया आठ हेनरी प्लस दस हेनरी प्लस बारह हेनरी, तो कुल मिलाकर कितना हुआ, तीस हेनरी।
इस तरह से कुल हम लोग टोटल निकाल सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, आप समझ पा रहे होंगे, आपको देखिए ये चीज़ें सॉल्व करना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात ये है कि आप चीज़ों को कैसे प्रूफ कर सकते हो। अगर सवाल में आ गया कि प्रेरित्रों का श्रेणी क्रम के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए, समझ रहे हैं ना, प्रेरित्रों के लिए आपको श्रेणी क्रम का व्यंजक प्राप्त कीजिए, ऐसा लाना है तो आपको ऐसे ही इन चीज़ों को प्रूफ करना है, ठीक है। अब रहा बात कि ये चीज़ तो सिंपल है, अगर आप इसको प्रूफ नहीं करें, देखिए प्रूफ करना अलग अलग बात है, न्यूमेरिकल को सॉल्व करना अलग बात है। आपको सिर्फ फार्मूला याद रहेगा तो न्यूमेरिकल को आप सॉल्व कर लिए, आंसर ला दिए, लेकिन ये आखिर आता कैसे है ये आपको प्रैक्टिस से होगा, आपको प्रैक्टिस करते रहना है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हमें उम्मीद है कि अगर ऐसा ही श्रेणी क्रम वाला सिर्फ आया तो अब किसको जोड़ने नहीं आएगा, सब बच्चे जोड़ लेंगे, सबका सही आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर दोनों मिला कर दे देता है, सवाल में अक्सर श्रेणी क्रम भी रहेगा, समांतर क्रम भी रहेगा, तो जाकर हमें प्रॉब्लम होने लगता है, ठीक है। तो उसके लिए अभी हम लोग सीखना पड़ेगा क्या, तो प्रेरित्रों का समांतर क्रम, कि प्रेरित्रों का समांतर क्रम कैसे प्रूफ होगा, वहां पे फार्मूला क्या होगा। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आगे प्रेरित्रों का समांतर क्रम संयोजन। अब चलिए सीखते हैं आगे प्रेरित्रों के प्रेरित्रों के समांतर क्रम संयोजन, समांतर क्रम संयोजन, ठीक है। अब प्रेरित्रों के समांतर क्रम संयोजन का प्रूफ हम लोग कैसे करते हैं, इसको हम लोग चलिए समझते हैं। तो प्रेरित्रों का जो समांतर क्रम संयोजन होता है, सबसे पहले एक कुंडली लेंगे, परिपथ लेंगे। अब परिपथ में चूंकि समांतर कब बनेगा, जब दो कुंडली को, दो प्रेरकत्व को हम लोग समांतर क्रम में ऐसे ऐड करना होगा। देख पा रहे होंगे इस तरीके से, यहाँ पे हो गया ये समांतर क्रम। यहाँ पे जो L1 और L2 प्रेरकत्व है या प्रेरित है, प्रेरित्र है, ये किस में है, तो श्रेणी क्रम में है। आपको यहाँ पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए कि जब इसमें अगर करंट देंगे आई, तो इसमें जब करंट देंगे तो यहाँ भी, यहाँ तक के भी आई रहेगा, लेकिन एक वायर में जाएगा तो ये बन जाएगा I one, और इधर वाले तार में मुड़ेगा तो ये बन जाएगा आई टू, यानी कि धारा का मान बढ़ जाता है। याद रखिएगा, इधर वाले में चला जाएगा I one current, इधर चला जाएगा आई टू। इसी तरह से यहाँ एल वन प्रेरकत्व से एल वन प्रेरित प्रेरित्र से I one धारा पास करते रहेगा, एल टू से आई टू धारा पास करते रहेगा और फिर यहाँ दोनों मिल जाएगा और मिल के क्या बन जाएगा, आई, क्योंकि एक आई ही धारा शुरू में था जो बंट गया था आई वन और आई टू में, ठीक है। इस वाले तार में आई वन चला गया था, नीचे वाला में आई टू, यानी ऊपर वाला में आई वन गया, यानी कि एल वन में कौन सा धारा पास किया, आई वन ना, और एल टू में कौन सा धारा पास किया, आई टू। तो आई वन और आई टू मिलकर फिर हमें आई करंट टोटल मिल गया। तो इस तरीके का फिगर बन, बन गया। अब जरा इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस पॉइंट से और इस पॉइंट के बीच हमें कुछ विभवों का अंतर भी प्राप्त होगा। क्यों? क्योंकि इसमें करंट का वैल्यू बढ़ जाता है। तो यहाँ इस, इसका नाम दे दीजिए बिंदु ए और इसका बिंदु बी। तो दोनों बिंदु के बीच में कुछ विभव का मान डिफरेंट होने लगता है, जिसको हम लोग विभवांतर के नाम से भी जानते हैं। दो विभवों के अंतर को ही विभवांतर कहते हैं। तो चलिए इस तरह का फिगर बना लेने के बाद हम लोग यहाँ पे क्या-क्या माने हैं जरा उसको लिख लेते हैं। तो लिखा जाए, माना कि किसी परिपथ में, माना कि किसी परिपथ में L1 तथा L2, L1 तथा L2 दो प्रेरित्र समांतर क्रम में जोड़ा गया है, दो प्रेरित्र समांतर क्रम में जोड़ा गया है, जिसमें, जिसमें विद्युत धारा आई प्रवाहित करने पर, जिसमें विद्युत धारा आई प्रवाहित करने पर L1 प्रेरित्र में I1 धारा पास कर रही है। L1, ये जो देख रहे हैं ना L1, L1 प्रेरित्र में I1 धारा प्रवाहित हो रही है, ऐसे लिखिएगा, प्रवाहित हो रही है, तथा L2 प्रेरित्र में I2 धारा प्रवाहित हो रही है। यहां तक क्लियर? चलिए, आप या तो उल्टा भी मान सकते हैं, यहाँ पे I2 दे सकते हैं, यहाँ पे I1 दे सकते हैं, लेकिन सही रहेगा कि L1 I1 L2 I2, इसी तरह से हम माने हुए हैं। मानने का है तो आप कुछ भी मान सकते हैं। चलिए, अब ये चूंकि हम लिख लिए, अब यहाँ पे A और B के बीच अगर विभवांतर का बात करें, ठीक है, तो A और B के बीच विभवांतर, तो यहाँ लिखिएगा अब A और B के बीच विभवांतर। तो आपको पता है ना कि A और B के बीच विभवांतर को हम लोग किससे सूचित करते हैं, तो इसको वी ए बी बोलते हैं। वी ए बी का मतलब क्या हुआ कि A और B के बीच का विभवांतर। तो A और B के बीच का विभवांतर कब निकलेगा, जब उसमें जितना धारा पास कर रहा है और L1 जितना प्रेरित है वो दोनों को मल्टीप्लाई करने पर। देखिए आप वहां जो प्रूफ किए थे वहाँ कौन सा प्रूफ किए थे, तो वहाँ पे फ्लक्स, फ्लक्स को लेकर प्रूफ किए थे। और इन चीज़ों को देखिए, छोटी-छोटी बातें जो है ना, उसको आपको याद रखना पड़ेगा कि आखिर प्रूफ कैसे किया जाता है। वहाँ पे हम लोग चुंबकीय फ्लक्स को लेकर प्रूफ किए थे, यहाँ विभवांतर को लेकर प्रूफ कर रहे हैं। तो ए और बी के बीच में विभवांतर का मान क्या होगा, तो जितना धारा है और जितना प्रेरित, प्रेरित, प्रेरित है वो दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो I one into L one, ठीक है। इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि वी ए बी का मान क्या आया, तो वी ए बी का मान आया I one into I one into L one, ठीक है। इसलिए हम बोल सकते हैं कि आई वन बराबर क्या होगा, तो आई वन का मान निकालना होगा तो वी ए बी बट्टा एल वन नहीं लिख सकते हैं। देखिए ये आई वन है, आई वन का मान निकालना है तो एल वन का इधर गुना में है ना, तो इधर जाएगा तो किस में होगा, भागा में होगा। तो इसलिए आई वन बराबर क्या लिख दिए, वी ए बी बटा एल वन, ठीक है। चलिए उसके बाद पुनः पुनः अब हम लोग दूसरे एल टू के कारण, ये तो हम ए और बी के बीच बीच विभवांतर किसको लेकर, तो एल वन का लेकर ना, फिर लिखेंगे सिमिलरली। सिमिलरली का मतलब उसी तरह, जिस तरह से हम लोग पहला प्रेरित्र के, के वजह से किए हैं उसी तरह से इसको पढ़ते हैं सिमिलरली। इसका मतलब होता है उसी तरह। उसी तरह का मतलब जैसे पहले किए वैसे ही अगर यहाँ पे भी करेंगे तो यहाँ पे क्या बनेगा, V A B is equal to I two into L two, क्या बनेगा, क्योंकि ए भी तो ए और बी के विभवांतर बीच विभवांतर ही निकल रहा है इससे, लेकिन अभी हम लोग नीचे वाले वायर से होकर बी तक पहुंच रहे हैं। तो सिमिलरली का मतलब उसी तरह, जिस तरह से हम लोग यहाँ पे विभवांतर निकाले हैं इसमें भी विभवांतर निकाल सकते हैं। यहाँ पे वी ए बी का मान I two into L two होगा, जैसे कि इसमें आई टू धारा पास कर रहा है और कुंडली है यानी प्रेरित जो है एल टू है। यहाँ से आप निकाल सकते हैं कि आई टू का मान क्या होगा, तो आई टू का मान हो जाएगा वी ए बी बटा एल टू। देख पा रहे होंगे, यहाँ से आया आई टू का मान, यहाँ से आएगा वी ए बी बटा एल वन, यहाँ आएगा आई वन का मान। अब जरा बात करते हैं कि आगे का प्रोसेस क्या होगा। तो यहाँ से आई वन और आई टू निकल गया, फिर लिखिएगा पुनः पुनः कुल विभवांतर का अगर बात करें, कुल विभवांतर, देखिए कुल विभवांतर का मतलब, कुल विभवांतर में भी तो हम लोग ए और बी के बीच ही विभवांतर निकालेंगे। तो कुल विभवांतर जब भी निकालना होगा तो हम लोग कैसे निकालेंगे कुल विभवांतर, जरा देखिए।
कुल विभवांतर का अगर बात करना होगा हमें तो कुल विभवांतर में क्या होगा, तो टोटल करंट, क्योंकि कुल विभवांतर है ना, तो टोटल करंट आई होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे आई को एल से मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए कुल विभवांतर का मतलब ये हुआ कि टोटल कितना विभवांतर होगा, तो जितना विद्युत धारा होगा उसको हम लोग प्रेरित्र से अगर मल्टीपल कर देंगे तो हमें कुल विभवांतर आएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, आई का वैल्यू हो जाएगा वी ए बी बट्टा में एल। देख पा रहे होंगे यहाँ से अगर आई का वैल्यू निकालेंगे तो वी ए बी एल गुना में है, नीचे चला जाएगा भागा में, तो यहाँ तक। अब आप चित्र से देखिए, चित्र से, चित्र से तो कुल धारा हम लोग कैसे निकाल रहे हैं, कुल धारा कितना है, कुल धारा तो हम लोग आई माने हैं, कुल धारा इसमें कितना दे रहे हैं, करंट आई दे रहे हैं, लेकिन जैसे ही ए और बी के बीच अगर बात करें तो यही कुल धारा दो धारा में टूट जा रहा है, यानी कि ये जो आई है ये दो पार्ट में टूट जा रहा है, जिसका नाम है आई वन और आई टू। तो आप कुल धारा में नीचे नहीं लिख सकते हैं I one plus I two बराबर में आई। अब आई वन का तो वैल्यू हम लोग पहले प्रूफ किए हैं कि आई वन का वैल्यू देखिए ये वाला वी ए बी बटा एल वन और यहाँ वी ए बी बटा एल टू। उसी तरीके से आप यहाँ पे प्रूफ कर लीजिए, वी पुट कर लीजिए वैल्यू वी ए बी बटा L one plus V A B बटा एल टू बराबर आई का मान, तो ये वाला आई का मान पुट कर दीजिए कितना, वी ए बी बटा एल। अब आप यहाँ से देखिए तो इसमें इसमें क्या कॉमन हो रहा है, तो वी ए बी कॉमन हो रहा है, तो यहाँ क्या बच रहा है कॉमन होके one by L one, one by L two is equal to V A B बटा में एल। तो V A B V A B दोनों तरफ है, कट गया। तो इस तरह से हम लोगों को क्या बन रहा है, one by L one, one by L two बराबर वन बाई एल। अतः हम ये बोल सकते हैं कि वन बाई एल का जो वैल्यू आया one by L one plus one by L two. तो कुल मिलाकर ये आ गया प्रूफ। किसके लिए प्रूफ भाई, तो जब प्रेरित्र, जब प्रेरित्र किसमें हो, समांतर क्रम में जुड़ा हो, ठीक है, जुड़ा हो। तो इस तरीके से अब जरा इसका भी हम लोग एक एग्जाम्पल के तौर पे क्वेश्चन कर ले रहे हैं, तो एग्जाम्पल चलिए हम लोग इसका कर लेते हैं। अगर मान लिया कि कोई क्वेश्चन इस तरीके से रहेगा, पहला कि एक पर, परिपथ है, यहाँ पे आपको एक हेनरी है, ठीक है, और यहाँ से आपको एक और इस तरीके से दो हेनरी ठीक है, यहाँ आपका तीन हेनरी है, यहाँ पाँच हेनरी है। अब आपको बोलेगा कि टोटल कुल प्रेरित्र ज्ञात कीजिए, यहाँ से हमें कुल प्रेरित्र निकालना है। तो कुल प्रेरित्र कैसे निकालेंगे यहाँ पे? तो कुल प्रेरित्र निकालने के लिए आप सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पे तो समांतर क्रम है, तो पहले समांतर क्रम वाला को अप्लाई करेंगे। तो पहले लिखेगा पहले समांतर क्रम में, समांतर क्रम में, तो पहले समांतर क्रम में चलिएगा तो वन बाई एल बराबर वन बाई थ्री और वन बाई पाँच। इसको इसको करने के लिए, क्योंकि अभी हम लोग सीखे कि समांतर क्रम में रहता है तो उसको वन बाई में करके ऐड करते हैं। तो यहाँ से बन गया वन बाई एल बराबर पाँच और तीन का एलसीएम पंद्रह, यहाँ बन गया पाँच और यहाँ बन गया तीन। तो वन बाई एल बराबर कितना, आठ बटा पंद्रह। इसलिए एल का मान यहाँ पे क्या आया, तो उसको पलट देंगे, पंद्रह बटा आठ हेनरी आया। अब अगर ये दोनों को अगर मिक्स कर दिए तो अब नया फिगर कैसे बन गया, नया जो फिगर बन गया वो ऐसे बन गया, ठीक है, ऐसे बन गया। मतलब कि ये तो वन हेनरी था तो ये वन हेनरी ही रहेगा, लेकिन ये दोनों को समांतर क्रम में मिला दिए तब इसका वैल्यू कितना हो गया, पंद्रह बटा आठ हेनरी। तो अब हम लोग को कुल प्रेरित निकाल सकते हैं यहाँ से, कुल प्रेरित इज इक्वल टू कितना, तो यहाँ पे तो हम लोग दोनों को सिंपली ऐड कर देते हैं, क्यों, क्योंकि ये श्रेणी क्रम में है। तो वन को ऐड कर देंगे पंद्रह बटा आठ से, तो वन को बटा वन बटा वन लिख सकते हैं, तो आठ हो जाएगा यहाँ पे और यहाँ हो जाएगा पंद्रह, तो तेईस बटा आठ हेनरी, या फिर इसको अगर पॉइंट में करें तो आठ दूना सोलह, two point eight henry something answer आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको हम कुछ इसी तरीके का न्यूमेरिकल्स देते हैं, यानी कि यहाँ पे प्रेरित्र जो है आपको श्रेणी क्रम में जुड़ा रह सकता है, समांतर क्रम में भी जुड़ा रह सकता है, आपको उसको प्रॉब्लम लेकर नहीं चलना है, आप उसको सॉल्व करेंगे। तो पहले आप नोटबुक में जो नोट करेंगे वो बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से नोट करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे, फिर उसके नीचे एग्जाम्पल करेंगे। खैर हम कुछ क्वेश्चंस देते हैं करने के लिए, तो कुछ इस तरीके से है। ये एक हो गया और फिर से एक यहाँ पे प्रेरित्र हो गया, यहाँ पे भी एक प्रेरित्र जोड़ दे रहे हैं इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे भी एक प्रेरित्र है, अब जाकर उसके नीचे भी एक प्रेरित्र ऐड किया हुआ है, देख पा रहे होंगे, ठीक है। सबका वैल्यू दे देते हैं, ये फोर हेनरी है, ये टू हेनरी है, ये भी फोर हेनरी है, ये सिक्स हेनरी है और ये फाइव हेनरी है। तो आप टोटल कुल इसका निकालना है। दूसरा क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, ए हेनरी हो गया, ठीक है, यहाँ से ऐसे ऐसे करके एक यहाँ पे, यहाँ पे भी एक प्रेरित्र हो गया, और यहाँ पे दो प्रेरित्र हो गया। और आपको ध्यान से समझना है कि कहाँ पे श्रेणी क्रम लगाना है, कहाँ पे क्या लगाना है। टू हेनरी हो गया, यहाँ पे थ्री हेनरी हो गया, यहाँ पे फोर हेनरी हो गया, यहाँ पे फाइव हेनरी हो गया। तो टोटल एक और क्वेश्चन दे देते हैं, तीसरा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे आपको दो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीन प्रेरकत्व है, प्रेरित्र है, दिख रहा है ना? हाँ, तो इस तरीके से जो हम लोग काम करेंगे वो बिल्कुल अच्छे ढंग से करेंगे ताकि कुछ प्रॉब्लम नहीं हो। यहाँ पे आपको दो प्रेरित्र जोड़ा गया है ऊपर में, तो इस तरीके से अब सबका वैल्यू हम पुट कर देते हैं। चार हेनरी, टू हेनरी, थ्री हेनरी, यहाँ हो गया वन हेनरी, ये तीनों वन वन हेनरी का है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका तीन क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब इस तीनों क्वेश्चन को आपको ठीक ढंग से न्यूमेरिकल के फॉर्म में इसको बनाना है। और आज के क्लास को हम लोग यहीं तक एंड करते हैं, फिर अगले क्लास में सीखेंगे आगे। तब तक धन्यवाद।